हेलो दोस्तों, मैं हूं सुदीपन रॉय और medicine sir डॉट कॉम के एक नया फ्रेश वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि इस वीडियो में हम लोग जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया गया है। कोई भी मेडिसिन या फिर हेल्थ केयर प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले आप लोगों को अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे bilasure m tablet के बारे में। ये सन फार्मा का एक प्रोडक्ट है। इस टैबलेट में रहता है बिलास्टाइन ट्वेंटी एम जी, उसके साथ साथ रहता है मोंटेल्यूकास्ट टेन एम जी। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन की Uses के बारे में, मतलब इस मेडिसिन को कौन से बीमारी को ट्रीटमेंट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में। इस मेडिसिन को नॉर्मली Seasonal allergic rhinitis को ट्रीटमेंट करने के लिए डॉक्टर्स के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है। एलर्जिक राइनाइटिस के कारण छींक आना, बंद नाक, खुजली, आंखों से और नाक से पानी निकलना जैसे लक्षण दिखाई देता है, जिसके कारण सांस लेने में भी कठिनाई दिखाई देता है। इसे Seasonal allergic rhinitis कहा जाता है क्योंकि बहुत ज्यादा गर्मी, शुष्क हवा वाले सीजन जैसे कि सर्दी और बारिश के सीजन में ये प्रॉब्लम्स बहुत ज़्यादा दिखाई देता है। उसके साथ साथ dust allergy, मतलब कि धूल या फिर धुआं में रहने के कारण एलर्जी, जिसके कारण छींक आना, नाक बंद हो जाना, नाक से पानी निकलना जैसे प्रॉब्लम, और कोल्ड एलर्जी को ट्रीटमेंट करने के लिए भी इस दवा को डॉक्टर्स के द्वारा उपयोग में लिया जाता है। इस मेडिसिन में रहता है मोंटेल्यूकास्ट। मोंटेल्यूकास्ट जाके श्वसन नाली के अंदर एलर्जी के कारण जो सूजन होता है उसे कम करता है और कोमल मांसपेशियों को आराम देता है। ये आपके श्वसन नालिका मतलब कि वायु मार्ग को संकीर्ण होने से रोकता है ताकि मरीज अच्छे से सांस ले और छोड़ पाए। और इसमें रहता है बिलास्टाइन। बिलास्टाइन एक anti-allergic medicine है। ये जाके जो एलर्जिक सिम्टम्स होता है जैसे कि छींक आना, नाक और गले में खुजली, नाक और आंख से पानी निकलना जैसे प्रॉब्लम्स को कम करता है। तो चलिए अब हम लोग इस मेडिसिन के Side effects के बारे में जान लेते हैं। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से आप लोगों को नींद आ सकता है या फिर आंख में धुंधलीपन महसूस हो सकता है। उसके अलावा इस मेडिसिन का Side effects बहुत ही ज़्यादा कम है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के वार्निंग के बारे में, मतलब कुछ चेतावनी के बारे में, कब आपको ये मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहिए, कब आपको ये मेडिसिन नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, सब चीज़ के बारे में। अगर आप प्रेग्नेंट है या फिर अपने बच्चों को दूध पिला रहे हैं तब इस मेडिसिन को बहुत ज़्यादा चेतावनी के साथ इस्तेमाल करना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो तो डॉक्टर के साथ कंसल्ट करने के बाद ही आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल कीजिए। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से आपके आंख में धुंधलीपन महसूस हो सकता है या फिर आपको नींद आ सकता है, इसलिए इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने के बाद किसी भी तरह का ड्राइविंग या फिर मशीनरी को ऑपरेट मत कीजिए। ये मेडिसिन 12 साल के नीचे बच्चों के लिए नहीं है, इसलिए इस मेडिसिन को 12 साल के नीचे बच्चों से दूर रखें। इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा जानकारी लेने के लिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Medicine Sir नाम का एक लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके क्लिक करके इस मेडिसिन के बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में आप लोग जान सकते हैं।
और अल्टीमेटली इस वीडियो को खत्म करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के साथ जरूर कंसल्ट करें, फिर आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो वो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों के साथ जिसको इस मेडिसिन के बारे में जानकारी लेना जरूरी है। साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंपॉर्टेंट हेल्थ और मेडिसिन रिलेटेड वीडियोस के लिए। Thank you very much for watching, bye.